नमस्कार दोस्तों, anuradha's kitchen में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आया हूँ winter special recipe, जो कि खास ठंडी के मौसम में बना के खाया जाता है। तो कड़कती ठंड में अगर आप एक बार ये बना के ना खाएँ तो फिर ठंडी में क्या खाएँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है मैंने एक कटोरी दलिया और कुछ कटा हुआ ड्राई फ्रूट्स और ये एक मुट्ठी किशमिश, दो का चम्मच घी और चार चम्मच गुड़। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो इसके लिए लिया है मैंने एक कुकर और कुकर को गर्म होने के लिए रख दिया है। कुकर गर्म हो गया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच घी। तो मैं सिंपल ही चम्मच से जो डेली यूज करते हैं उसी चम्मच से मैं डाल रही हूँ एक चम्मच घी। घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब घी गर्म हो गया, इसमें डाल देती हूँ दलिया। तो ये गेहूं का दलिया होता है, इसे लापसी बोलते हैं। मार्केट में इजीली बहुत ही आसानी से मिल जाता है। अब अच्छे से इसको घी के साथ भून लेंगे जब तक कि ये जैसे हम सूजी भूनते हैं तो पूरा ब्राउन हो जाता है, तो उसी तरह ये भी कलर चेंज हो जाता है। इसे भून लिया और साथ में ही डाल रही हूँ कटा हुआ ड्राई फ्रूट्स। साथ में मैंने काजू, बादाम और नारियल काटा है। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड करें। ड्राई फ्रूट्स ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहें तो करें या अदरवाइज़ स्किप कर दें। तो अच्छे से मैंने इसको भून लिया है। अब इसे दे और दो मिनट भून लेती हूँ। दो मिनट हो गया, अब इसे भूनना नहीं है। अब इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो मैंने एक कटोरी दलिया लिया है, इस जगह तीन गुनी पानी लगेगा। एक कटोरी दलिया तो तीन कटोरी पानी। आप जिससे भी मेजरिंग करें, कप या कटोरी से, जैसे अगर आप एक कप लेंगे तो उस जगह तीन कप पानी। तो उसी तरह इसमें तीन गुनी पानी डाल दिया। अब मैं इसका ढक्कन बंद कर देती हूँ और एक सीटी आने तक हाई फ्लेम पे इसे कुक कर लेती हूँ। एक सीटी आ गया है, गैस को लो फ्लेम कर देंगे और एक सीटी आने देंगे। तो अब मेरा एक सीटी आ गया है लो फ्लेम पे। तो कुल मिला के मैंने दो विसल तक इसे कुक किया। अब इसे साइड में रख देती हूँ, ये ठंडा हो जाए। इधर कढ़ाई ले लिया है, अब इसको गैस के, के ऊपर रख देती हूँ और इसमें अब डाल देंगे गुड़। तो गुड़ मैंने चार चम्मच लिया है बड़े चम्मच से, आ, या तो आप जिस कटोरी से मैंने दलिया लिया है तो उससे आधा कटोरी गुड़। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कटोरी पानी और इसको अच्छे से चला के मेल्ट कर देंगे। तो इसे मेल्ट हो गया, अब इसे इसे ही पका लेंगे। तो गुड़ को अच्छे से जब पाँच मिनट पका लेंगे ताकि गुड़ पक जाए। तो पाँच मिनट हो गया है, अब देख सकते हैं उबाल भी आ गया है और इधर सीटी भी खुल गई है।
तो अब और इसको इसमें डाल के फिर से पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो गुड़ के साथ पाँच से छः मिनट पका लेंगे ताकि अच्छे से ये मीठा ऑब्जॉर्व हो जाए और गुड़ और दलिया एक अच्छे से मिक्स होके पक जाए। तो देख सकते हैं ये पका, इसे चलाते हुए कितना खिले खिले दलिया बन के तैयार हो गया है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ किशमिश। तो मैंने साबुत किशमिश डाला, अगर आप चाहें तो कट कर सकते हैं। तो गुड़ के साथ दलिया को पकाते हुए पाँच से छः मिनट हो गया है और देख सकते हैं गुड़ और दलिया अच्छे से पक गया, ऐसे पकाना नहीं है। और अब गैस को इसी स्टेज पे ऑफ़ कर देती हूँ और इसे साइड में रख देती हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए। और ये winter special recipe बन के तैयार हो गया है फ्रेंड्स, देख सकते हैं कितना खिला खिला sweet Daliya बन के तैयार हो गया है। दलिया को तो कई तरह से बनाया जाता है सब्जियों के साथ, जैसे हम खिचड़ी बनाते हैं दाल और सब्जी डाल के, बिल्कुल खिचड़ी के तरह, या तो फिर आप दूध के साथ जैसे हम हलवा बनाते हैं उस तरह भी बना के खाया जाता है फ्रेंड्स। आज जो मैंने रेसिपी बताया है बिल्कुल यूनिक, बिल्कुल डिफरेंस है। और अगर आप यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक बार बना के खा लेंगे तो हर रोज़ यही बना के खाएंगे। दलिया सर्व के लिए तैयार हो गया है, देख सकते हैं कितना टेस्टी और कितना खिला खिला दिख रहा है फ्रेंड्स। और इसको दो तरीके से सर्व किया जाता है, ये सिंपली तरीका, अब और एक यूनिक तरीका बता रही हूँ जिससे रेसिपी और मज़ेदार हो जाएगा। तो इसके लिए लिया है मैंने आधा कप दूध और लिया है मैंने एक बड़े सा मैं मिक्सर बाउल, उसमें मैं डाली हूँ दो से तीन चम्मच बड़े चम्मच से दलिया। अब ये आधा दूध, लगभग तीन से चार चम्मच दूध, अब इसको मिक्स कर देती हूँ। तो इस तरह मैं दूध के साथ भी इसे सर्व किया जाता है। एक सिर्फ ख़ास बात ध्यान रखें फ्रेंड्स कि इसमें दूध मिक्स करते हुए ये नॉर्मली गर्म हो, ज़्यादा गर्म में दूध ना डालें, नहीं तो फट जाएगा। फिर आप कमेंट में कहेंगे कि ये गलत रेसिपी है। लेकिन जब ये नॉर्मली गुनगुना हो, जैसे हाथ से टच कर सकते हैं, तभी इसमें दूध मिक्स करें। दूध वाला भी सर्व के लिए तैयार हो गया। अब कटे हुए बादाम से गार्निशिंग कर लिया। और आप जैसे भी सर्व करना चाहें, दोनों तरीके में से आप जो पसंद करें उसे उसी तरीके से आप इसे बना के सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आज की ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर मेरे चैनल पर नए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं मेरी रेसिपी आपको कैसा लगा। मिलती हूँ नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। Thank you for video watching. Bye bye, take care.